Welcome to Microsoft Excel tutorial for beginners in Hindi and English. इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को कवर करने वाले हैं, जिससे आप कभी ना कभी अपनी लाइफ में एनकाउंटर किए होंगे कि अगर मेरे पास दो या दो से ज़्यादा लिस्ट है मेरे पास और मुझे उनकी वैल्यूज़ को कंपेयर करना है। So it is called as comparing two list in Excel. और करने के लिए हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग में फार्मूलाज का यूज़ कर सकते हैं। सो, बहुत ही पावरफुल टूल है ताकि हम एक लिस्ट से दूसरी लिस्ट को कंपेयर कर सकें, उनकी वैल्यूज़ को चेक कर सकें और एनालाइज कर सकें। सो, इस वीडियो में हम क्या देखेंगे कि comparing the list of students failed in different subjects. तो सीधा चलते हैं एक्सेल की शीट के ऊपर। ये है फॉर्मेटिंग का ट्यूटोरियल नंबर नाइन। सो मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा डेटा लिया है कि कुछ स्टूडेंट्स जो मैथ्स में फेल हैं, कुछ फिजिक्स में फेल हैं और कुछ केमिस्ट्री में फेल हैं। तो मैं एक चीज़ आपको करके दिखाऊंगा पहले कि वो स्टूडेंट्स के नाम मुझे फाइंड आउट करने हैं। सपोज़ जो मैथ्स में फेल हैं बट फिजिक्स में फेल नहीं है, मतलब जिनका नाम इस लिस्ट के अंदर तो है बट यहाँ पे नहीं है, ठीक है। सो उसको करने के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे इनको नेम्ड रेंजेस बना लिए हैं। सो उसके लिए क्या किया, मैंने इन सबको सिलेक्ट किया, यहाँ पे जाके इसमें मैथ्स मैंने सिंपल टाइप किया नेम बॉक्स में। ऐसे इसको मैंने फिजिक्स नाम से सेव किया है और इसको मैंने केमिस्ट्री नाम से सेव किया है फॉर इजी कैलकुलेशंस। सो सबसे पहला काम हमें क्या करना है कि उनके नाम जो यहाँ पे हैं बट यहाँ पे नहीं है, उनको हम डिफरेंट कलर से हाईलाइट कर देंगे। सो करने का तरीका क्या है, आपको ये वाली रेंज सिलेक्ट करनी है मैथ्स वाली, आपको जाना है conditional formatting, then new rule, use a formula to determine which cell to format and then equal to, अब यहाँ पे हमें लिखना है अपना फॉर्मूला। सो फॉर्मूला सिंपल क्या होगा, यहाँ पे मुझे उनके नाम चाहिए जो यहाँ पे हैं बट यहाँ पे नहीं है, ठीक है। So I have to find those names which are not present here. मतलब अगर जैसे मैं अमन को लूँ और मैं चेक करूँ कि अमन क्या यहाँ पे नहीं है या नहीं है, अगर अमन की वैल्यू यहाँ पे नहीं है तो उसको मुझे हाईलाइट करना है। ऐसी मोहन, सोहन बट रोहन की वैल्यू यहाँ पे मुझे मिल जाएगी तो उसको मुझे हाईलाइट नहीं करना होगा। तो उसके लिए मुझे क्या बेसिकली चेक करना है कि ये वाला सेल इसमें है या नहीं है, ऐसे ये वाला सेल इसमें है या नहीं है। सो उसके लिए हम चेक यूज़ कर सकते हैं count if function. So count if किसके अंदर चेक कर रहे हैं, फिजिक्स के अंदर चेक कर रहे हैं। अब देखो नेम रेंज का फ़ायदा क्या है, आप सिंपल यहाँ पे अपनी नेम रेंज को लिख सकते हो। सो, मैंने लिखा फिजिक्स कॉमा, किसको चेक करूँगा मैं, एक एक करके यहाँ पे हमें चेक करना है। अब देखो यहाँ पे इसने एब्सोल्यूट रेफरेंस क्रिएट कर दिया, बट मुझे क्योंकि फॉर्मूला कॉपी करना है नीचे तो मुझे क्या यूज़ करना पड़ेगा, relative reference. So just press F four three times and that's it.
Now it should be equals to zero, मतलब ये वाली वैल्यू जब यहाँ पे नहीं है तो मुझे उसको फॉर्मेट करना है, तो वो ज़ीरो होना चाहिए, काउंट उसका ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। Then go to this format, fill colour आप कोई सा भी ले सकते हो, मैं यहाँ पे लाइट ग्रीन कलर ले रहा हूँ। देन इसका फॉन्ट का कलर ब्लैक लेके इसको थोड़ा सा डिफरेंट दिखाने के लिए मैं इटैलिक्स यूज़ कर रहा हूँ। So then click just okay. So आप जैसे ही करोगे देखो यहाँ पे आपको अमन का नाम नहीं मिलेगा, यानी अमन मैथ्स में फेल था बट फिजिक्स के अंदर फेल नहीं है। ऐसे मोहन नहीं है, सोहन नहीं है, बट रोहन इसमें फेल है फिजिक्स में, अरुण फिजिक्स के अंदर फेल है, and these two are not failed in physics. So आप देख सकते हो कितना इजीली हमने फाइंड आउट कर लिया कि कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इसके अंदर फेल है मैथ्स में बट यहाँ पे फेल नहीं है। नाउ द नेक्स्ट एग्जाम्पल, अब मैं ये चाहता हूँ कि मुझे उस स्टूडेंट का नाम पता लगे जो फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में फेल है, मतलब जिसका नाम यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। सो, उसके लिए हमें क्या करना है, अभी हमने किया था ज़ीरो, अब हम क्या करेंगे, इक्वल टू अगर मैं वन कर दूं उसी फार्मूला में तो मुझे अपना डिज़ायर्ड आउटपुट मिल जाएगा। करके देखते हैं। Select this range, go to conditional formatting, new rule, click use a formula. अब यहाँ पे हमें लिखना है फार्मूला अपना, इक्वल्स टू काउंट इफ। अब मुझे किस रेंज के अंदर चेक करना है, केमिस्ट्री के अंदर। सो केमिस्ट्री रेंज का नाम लिखा, नेम्ड रेंज। देन कौन सा सेल चेक करना है, B seven. So I am typing B seven ताकि मुझे एब्सोल्यूट और रिलेटिव रेफरेंस का प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। अब इसको इक्वल टू क्या होना चाहिए, वन, मतलब एक काउंट दोनों में है, इसकी वैल्यू यहाँ पे है, उसी को मुझे हाईलाइट करना है। Then format, go to this fill, इसको मैं इस वाले से फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे आके इसको हम लेते हैं bold italic and let us take the colour as blue. Click okay, okay and here it goes. So मुझे पता लग गया कि अरुण वो स्टूडेंट है जो फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों के अंदर फेल हुआ है। So that is how you can compare the lists in Excel. बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और बहुत ही यूज़फुल टूल है ये आपके लिए, आपको बहुत यूज़ होने वाला है ये टूल अपनी कंपनी के अंदर, अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to our YouTube channel for more such tutorials. Thank you.